भारत में दरसल इस्पेशलिस्ट और जनरलिस्ट का विवाद आई-एस बना नौन आई-एस सर्विसेस का विवाद विवाद यह है कि इंडियन पुलिस सर्विस का अधिकारी जब 32 साल की सेवा के बाद उस पुलिस का लाइन आडर का एक्सपर्ट हो चुका होता है तो उपर से सेकरेटरी होम बन करके आ जाता है का आई-एस अधिकारी तो वो यह कहता है कि भाई लाइन आडर मेंटेनेंस होम अफेर्स चलाने की तो जिम्मेदारी हमारी है ज्यादा तर तो हमारे पास अनुभव है विश्यशक्यता है और आई-एस को आपने उपर से बैठा दिया वित्विभाग का अधिकारी कहता है कि 22-23 साल की उमर में हम फाइनांस अफसर हो करके आये थे और आज 30 साल की सेवा के बाद जब हम इतने वरिश्ट हो गए हैं तो हमारा वित्च सचिप Fan sciences का सेक्रेेटरी रेवरिणू का सेकरेटरी वित्च का अधिकारी नहों करके कौन हो जा रहा है एक है और यह सब्सकर Ultimate कि उधिकारीhem पर डिप्टी डिरेक्टर और जॉइन डिरेक्टर और एडिशनल डिरेक्टर हुए और जब डिरेक्टर और प्रिंस्पल सेक्रेटरी की बारी आई तो एक आईयस अधिकारी आ गया जिसका क्रिशी से कोई लेना देना नहीं मेडिकल एन हेल्थ वारा कह रहा है कि हम साब 30 साल की सर्विस हमने मेडिकल एन हेल्थ मेकी बतार डॉक्टर और हमारा हेल्थ और मेडिकल सेक्रेटरी एक आईयस अबसर हो गया जिसको की जिन्दगी में स्टेटिसकोड पकड़ना भी नहीं आता है जिसने कभी कोई operation, surgery, hospital में काम नहीं किया है वो medical and health का secretary हो गया रक्षा विभाग वाला कह रहा है कि जिसने जिन्दगी में बंकर नहीं देखा जिसने कभी LMG नहीं पकड़ी जो कभी border नहीं गया जो कभी युद्ध का अनुभव नहीं देखा जिसने कभी देखा नहीं military planning क्या होती है strategy क्या होती है armed forces कैसे काम करती है वो defense secretary हो गया तो ऐसा क्यों है यह तो हमारे साथ अन्या है ना इनसाफी generalist versus specialist सामान्या के बनाव विशेशक्य अब जब अब जबात करते हैं तो इसको ले करके कुछ भहम है आफदारना है घलत है misconception क्या है कि अगर पूछते हैं सामान्यग और विशेशग्य कौन है तो आप कहेंगे जो इंजिनिरिंग की पढ़ाई किये है विशेशग्य है और जो बी ए में किये है वो सामान्यग्य यही ना So anyone from the background of science, technology is a specialist and anyone from the side of arts, humanities is a generalist यह सही व्याख्या नहीं क्योंकि सामान्यग या विशेशग्य कोई व्यक्ति नहीं होता है सामान्यग्य या विशेशग्य पद या सेवाएं होती है व्यक्ति नहीं So person or individual is not a generalist or specialist, it is the post or the service मतलब आप एक IIT से graduation, post-graduation, engineering, mtech करने के बाद पिएचिडी है, thermodynamics और आप IIT क्वाडिफाई कर गए आप क्या है, specialist है कि generalist है यहने आपकी qualification भले science की रही है, technology की रही है लेगिन आप जो service में आए है वो क्या है, generalist तो अब आपका qualification पढ़ाई लिखाई एक व्यक्ति के रूप में जो है आप engineer हैं, लेकिन जब आपने एक सेवा, अखिल भारते सेवा, Indian administrative service भारती प्रशासरिक सेवा में आए तो अब आप क्या हो गया है, सामान्य क्या हो गया है, बात आ लिख न सुबिए So generalist और a specialist is a service और a post not a person or an individual पहली बाद दूसरी बात इनके बीच में विवाद किया है इनके बीच में विवाद ये है, के संगठन के शीर्षपर, as HOD, head of the department who should be the person to hold this position? Should it be a generalist or a specialist? जो संगठन का शीर्षपर्टम पद है, सबसे बड़ा पद है, विभागा ध्यक्ष का जो पद है, वो विभागा ध्यक्ष कौन हो? एक सामान्य क्यों या एक विशेशक्य हो? यही है विवाद की जड़ में और क्यों भागा ध्यक्ष का पद चाहिए, जिसके पीछे विवाद है, and why there is a dispute and they want HOD position, यह भी समझने की ज़रूरत है. अब किसी भी संगठन में अगर आप देखें, तो तीन तरह के लोग काम करते हैं, अगर हम इसे higher level, middle level, lower level, organization के तीन अस्तर माने, संगठन के तीन अस्तर, उच्छस्तर, मध्यमस्तर, और निमनस्तर, तो हम देखेंगे कि संगठन में हम जयों जयों ऊपर की और बढ़ते जा जाते हैं, तो हमारे कारेों की प्रकृति कैसे होती जाती है, what is the nature of job that becomes, कारे की प्रकृति अधिकाधिक, और शासनिक होती जाती है, और संगठन के उचस्तर पर तकनीकी कारे कम होते चले जाते हैं, इसके उलट, संगठन के जैसे जैसे हम निमनस्तर पर आते हैं, तकनीकी क काम करते हैं जो निम्नस्तर पर अधिक होते हैं कुछ लोग संगठन में प्रशासनिक काम करते हैं जो संगठन के उच्छस्तर पर होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो ना एड्मिस्ट्रेटिव है ना टेक्निकल है वो मानौव संबंधित कारे करते हैं कि यूमन रिलेशन्स यहां तक बात्सन में आ गई मिसाल के तौर पर आप पावर कार्पोरेशन में अधिकारी के तौर पर सबसे छोटा पत कौन सा है जूनियर इंजीनियर तो एक जूनियर इंजीनियर जब सीनियर होकर प्रमोट होकर एसिस्टेंट इंजीनियर हो जाएगा एसिस्टेंट से एक्सक्यूटिव हो जाएगा एक्सक्यूटिव इंजीनियर से सुप्रिंटेंडिंग इंजीनियर हो जाएगा और सुप्रिंटेंडिंडिंग इंजीनियर से चीफ इंजीनियर हो जाए पॉलिसी डिसिजन होगा, बजट बनाएगा, प्लानिंग करेगा, नकी जा करके पावर कार्पॉरेशन में बिजली ठीक करेगा। तो कहीं लाइन लॉस है, कहीं पावर में प्रॉब्लम है, बिजली में दिक्कत है, कौन जाएगा। जूने इंजिनियर जाएगा ना, तो टेक्निकल काम कहां जादा हो रहा है, और अडिस्टिटिव काम कौन कर रहा है। यहने हम संगठन के शीर्षपर जैसे जैसे बढ़ते जाते हैं, नीचे से उपर क्रम में, पत्सो पाने क्रम में प्रोननत होते जाते हैं। हमारे कारे की प्रकृती तकनीकी से अधिक से अधिक प्रशासनिक होती जाती है। चाहे हमारा पद और सेवा विशेशज्यता वाला ही क्यों ना हूँ चीफ मेडिकल आफिसर जिले का सबसे बड़ा मेडिकल अधिकारी है डॉक्टर है 28-30 साल की सर्विस के बाद सीवा हुआ है एमस का डायरेक्टर है इनका काम कैसा होगा अध्मिस्ट्रेटिव होगा बजट बनाना प्लानिंग करना इनकी ट्रांसफर उनकी पोस्टिंग यहां से वहां इनको यहां सटा दो उनको वहां लगा दो यहीं न करेगा इनके समझने की बात यह है कि संग्ठन के निमनस्थर पर तक्नीकी कार्य अथिक होते हैं और प्रशासनिक काम अधिक होते हैं तक्नीकी कम टेकनिकल कम होते जाते हैं तो अब अगर हम देखें तो एक specialist जब अपना career शुरू कर रहा है तो वो क्या है जादा से जादा technical काम कर रहा है और जैसे जैसे वो उपर बढ़ता जा रहा है वो specialist से generalist होता जा रहा है हो रहा है और एक generalist एक आईयस अधिकारी जो है वो जब joint registrate है joint registrate के बाद वो हो जाता है sdm के बाद हो जाता है cdo cdo के बाद हो जाता है dm के बाद हो जाता है commissioner और चीफ सेक्टरी और सेक्टरी यहने के वह जन्रलिस्ट जैसे जैसे पत्सोपानिक क्रम में आगे पढ़ रहा है वह प्रशासनिक मामलों का विशेशंग के बनता जा रहा है he is becoming the specialist of administrative matters क्योंकि एक sdm के वल तहसील अस्तर पर काम कर रहा है फिर dm जिले स्तर पर काम कर रहा है तो जिले स्तर के जितने विभाग है उनका प्रशासन देख रहा है फिर commissioner में कई जिले आ जा रहा है फिर principal secretary हो रहा है तो पूरा प्रदेश देख रहा है तो किस से financial relation होंगे कैसे planning होगी कैसे decision making होगी कैसे क्या होगा यह नहीं कि वह अपने सेवाकाल में जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है वह एक शुरुवात किया था सामान्यक गे रूप में लेकिन क्या हो गया विशेशक्य हो गया किस मामले का प्रशासनिक मामले और एक जो विशेशक्य था वो दीरे दीरे कारी की प्रकृति ऐसी होती गई कि वह प्रशासनिक होता गया तो फिर विवात किया है फिर तो एक सामान्यक गे जो है वो विशेशक्य हो गया है एक विशेशक्य जो है वो सामान्यक्य की जगे कारिकी प्रकृति बदलती गई तो इस्पेशलिस्ट जन्रलिस्ट हो गया जन्रलिस्ट इस्पेशलिस्ट हो गया भारत में दरसल इस्पेशलिस्ट और जन्रलिस्ट का विवाद आई-एस बनाम नौन आई-एस सर्विसेज का विवाद है विवाद ये है कि इंडियन पुलिस सर्विस का अधिकारी जब 30-32 साल की सेवा के बाद उस पुलिस का लाइन अर्डर का एक्सपर्ट हो चुका होता है तो उपर से सेक्रेटरी होम बन करके आ जाता है का यह सदिकारी तो वो यह कहता है कि भई लाइन अर्डर, मेंटेनेंस, होम अफेर्स चलाने की जिम्मेदारी हमारी है जादातर तो हमारे पास अनुभव है, विशेशक केता है और आई एस को आपने उपर से बैठा दिया वित विभाग का अधिकारी कहता है कि 22-23 साल की उमर में हम फाइनांस अफसर हो करके आये थे और आज 30 साल की सेवा के बाद जब हम इतने वरिश्ट हो गए हैं तो हमारा वित सचिप फाइनांस का सेक्रेटरी, रेवनू का सेक्रेटरी वित का अधिकारी न हो करके कौन हो ज जिला क्रिशी अधिकारी कह रहा है कि हमने जिला क्रिशी अधिकारी से शुरू होते होते हम फिर डिप्टी डारेक्टर और ज्वाइन डारेक्टर और एडिशनल डारेक्टर हुए और जब डारेक्टर और प्रिस्पल सेक्रेटरी की बारी आई तो एक आईएस अधिकारी देना नहीं मेडिकल एंड हेल्थ वाला कह रहा है कि हम साथ 30 साल की सर्विस हमने मेडिकल एंड हेल्थ में की बतार डॉक्टर और हमारा हेल्थ और मेडिकल सेक्रेटरी एक आईये सबस्वर हो गया जिसको की जिन्दगी में स्टेटिस्कोप पकड़ना भी नहीं आता है जिसने कभी कोई आपरेशन, सर्जरी, हास्पिटल में काम नहीं किया है वो मेडिकल एंड हेल्थ का सेक्रेटरी हो गया रक्षा विभागवाला कह रहा है जिसने जिन्दगी में बंकर नहीं देखा, जिसने कभी LMG नहीं पकड़ी, जो कभी बॉर्डर नहीं गया जो कभी युद्ध का अनुभव नहीं देखा, जिसने कभी देखा नहीं military planning क्या होती है, strategy क्या होती है, armed forces कैसे काम करती है वो defense secretary हो गया तो ऐसा क्यों है, यह तो हमारे साथ अन्या है, ना इनसाफी है, कि जब HOD हो जाएगा, वो चाहे specialist हो चाहे generalist हो, काम वहाँ क्या करना है, planning, organizing, staffing, coordinating, reporting, budgeting, यह कौन वहतर करें, जिस दिन से पहला दिन career में शुरू किया बत और joint magistrate, उसी दिन से नेता जी विधायक जी ब्लाग प्रमुग जी से deal करते-करते, जैसे जैसे उपर बरा है, नेताओं से उसका संपर्क, तो रग-रग से वाकिफ है, किन नेताओं और मंत्रियों को कैसे handle करना है, और एक सुपर सीनियर साइन्टिस्ट है, जिन्दगी में नेता नाम का जन्तु देखा ही नहीं, पहली बार लैब के बाहर निकला तो उसको ये खदर धारी दिखाए दिये, सोचा ही कौन लोग है भाई, एक नाना प्रकार के जुजन्तु ये प्रजाति के किस तरह के आदम खोर मालूम होते हैं, वो हेंडिली नहीं कर पाएगा, कॉंग्रेस की गर्मेंट में कल्पनात राये, माउसे विधाय कुआ करते थे, बाद में सांसद हुए, वो देश के उर्जा मंत्री थे, तो एंटी पीसी के एक पावर प्लांट के उद्धाटन पर गए थे, तो पत्र कारों ने सवाल पूछा, कि साब बिजली घरगर नहीं पहुंच रही है, पावर लॉस हो रहा है, लाइन लॉस हो रहा है, ट्रांस्मिशन में गलबढ़ियां है, तो यह क्यों हो रहा है, अब मंत्री जी क्या बताएं, इसमें, तो मंत्री जी दाएम आए देखा, तो एक तरफ एंटी पीसी के पावर इंजिनिरिंग के हेड, सदार बीएस धामी हुआ करते थे, बड़े रेनाउंड पावर इंजिनियर थे, दुनिया के टॉप मोस्ट पावर इंजिनियर मानने जाते थे, दूसरे तरफ उर्जा सची एक वरिष्ठाई सदिकारी से करेट्री एनरजी बैठा था, अब इन्होंने कहा इसको एस धीरे से, जवाब दो इसका, तो वो बुलने लगे, धामी सहाब, यहाँ बिजली पैदा हुई, वहाँ पहुचना है, बीच में तार में खो गई ना, हो गया लाइन लास, यह बात सब की समझ में आ गई है, यह पावर इंजिनियर नहीं समझा सकता था, हैंडिल नहीं कर सकता था, प्रेस कॉन्फरेंस को, तो यह तमाम ऐसे पक्ष में कारक हैं, कि अगर विशेशग्यों की ही बात मान ली जाए, कि विशेशग्य होना चाहिए, तो अंत में हमने लिख भी दिया है, कि विशेशग्य ही तो हो रहा है, जो सामानेग्य का विशेशग्य है, वो हो गया, इस देट वरी क्लिर, जब सेलेक्शन के बाद ट्रेनिंग कम्प्लीट हो जाती है, तो जिलों में वो DM के नीचे रखे जाते हैं, ताकि DM क्या-क्या काम कर रहा है, जो फ्यूचर में उन्हें करने होगे, वो सीखे और डीम उन पर रिपोर्ट बनाता है उस दो साल की अवदी के लिए उन्हें जॉइंट में स्ट्रेट कहते हैं जिनका कोई रोल एसाइंड नहीं होता है डीम उन्हें जो काम देदेगा मेरे साथ चलो घूमो मेरे साथ मेरे दफ्तर बैठो अचा चलो ऐसा करो आज थाने पर जाओ आज समाधान दीवस से आज तहसील दीवस से आज फानाना जेगे जाओ वो जो डूटी दे देगा वही करना होगा इसलिए वो जॉइंट मेजिस्ट्रेटर कोई राइट और कोई एसडीम का तो फंक्शन है डिफाइंड जॉइंट में स्ट्रेट का कोई फंक्शन डिफाइंड जो डीम तैकर देगा फिर वो रिपोर्ट देगा कि इनका सक्सेस्फुल रहा है प्रोबेशन तो वो सर्विस में कंफर्म कर दी जाएंगे अग तब तासील का चार्ज वो भूएंगे SDM ठीके नहीं भी है खलिए अग्याइन दो造 collar